हाय फ्रेंड्स, आज मैं लाई हूँ लेफ़्ट ओवर bread की एकदम नई रेसिपी। bread की तो आपने बहुत सी रेसिपी बनाई होंगी, खाई होंगी, आपने ये वाली रेसिपी अभी तक नहीं ट्राई की होगी। तो कभी भी पेट भर के खाना है और चटपटा खाना है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसके लिए मैंने देखिए चार bread के स्लाइस ले लिए हैं।
आप इसे बना के स्टोर भी कर सकते हैं।
और इस रेसिपी को बनाने के लिए आप कोई भी bread ले सकते हैं, ब्राउन bread या फिर इस तरह से वाइट bread. तो हम इसको इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में तोड़ेंगे और हम इसे एक मिक्सी ग्राइंडर जार में डाल देंगे। तो हमें यहाँ पे बहुत छोटे पीस नहीं तोड़ने हैं इसके, हम इन्हें रफली तोड़ लेंगे और इसको ऐड कर देते हैं इस जार में। फिर देखते हैं आगे का स्टेप। तो देखिए सारी bread के पीसेस को मैंने तोड़ लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा बड़े साइज़ का प्याज। अगर आपका प्याज थोड़ा छोटा है तो आप इसमें एक डाल सकते हैं। तो मैंने प्याज को रफली काट लिया इस तरह से। अब हम इसमें तीन ग्रीन चिली ऐड करेंगे, साथ ही एक छोटा टुकड़ा अदरक का। अब हम इसको पीस लेते हैं। तो अभी हमें यहाँ पे पानी नहीं मिक्स करना है, इसको इसी तरह से पीसना है। अगर ये नहीं पीसेगा तो हम इसमें पानी मिक्स करेंगे। तो हम इसको पीस लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने पीसा तो पीसने में थोड़ी दिक्कत हुई, तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप के करीब पानी ऐड किया है। अब हम इसको दोबारा पीसेंगे। तो इस तरह से हमारा जो पेस्ट है बनके तैयार हुआ है। हम आपको स्पून से दिखाते हैं। देखिए इस तरह से हमारा पेस्ट होना चाहिए। तो पहले तो आप इसी तरह से पीसिएगा, अगर ना पीसे तभी आप इसमें पानी मिक्स करें। तो पानी बहुत ज़्यादा ना मिक्स करें। अब देखिए यहाँ पे मैंने लिए हैं चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। आलू को छील लिया है, आलू थोड़े से ठंडे हो चुके हैं। तो हम इसे मैशर से इस तरह से मैश कर देंगे। आप चाहें तो आप इन्हें हाथों से ही मैश कर सकते हैं या फिर कद्दूकस कर सकते हैं। मैं इस तरह पोटैटो मैशर से ही मैश कर दूंगी इस तरह से। देखिए अब देखिए आलू अच्छे से मैश हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे bread, ऑनियन और अदरक का पेस्ट। तो इसको हम इसमें मिक्स कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, इस मिक्सचर को हमें आलू में मिक्स करना है, तो इसलिए आप इसमें पानी बहुत ज़्यादा ना मिक्स करें। अब देखिए यहाँ पे अब हम इसमें मिक्स करेंगे कुछ मसाले। सबसे पहले हम मिक्स कर देते हैं करीब half teaspoon red chilli powder, साथ ही वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर। अब हम इसमें ऐड करेंगे करीब हाफ टी स्पून पाव भाजी मसाला। पाव भाजी मसाले का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स, तो अगर आपके पास है तो आप ज़रूर इसको ऐड करें। अब हम इसमें डाल देंगे करीब हाफ टी स्पून चाट मसाला, साथ ही इसमें डाल देते हैं वन फोर्थ टी स्पून जीरा पाउडर। और अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। और आप यहाँ पे इसमें गरम मसाला भी मिक्स कर सकते हैं अगर आपको पसंद है तो। मैंने यहाँ पे पाव भाजी मसाला मिक्स किया है, इसलिए मैंने गरम मसाला नहीं मिक्स किया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए।
अब स्नैक्स को क्रिस्पी बनाने के लिए
हम यहाँ पे इसमें टू टेबल स्पून मिक्स करेंगे कॉर्नफ्लोर। तो अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप यहाँ पे दो टेबल स्पून चावल का आटा भी मिक्स कर सकते हैं। तो अब हम इसमें मिक्स करेंगे हरा धनिया और इसको हम अच्छे से मिला देते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे कॉर्न स्टार्च या फिर कॉर्नफ्लोर मिक्स करने से हमारा जो नाश्ता है क्रिस्पी बनता है और इसमें बाइंडिंग आती है। तो हमें इसको अच्छे से मिला देना है। अभी देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम यहाँ पे लेंगे करीब एक कप, ये देखिए ब्रेड क्रम्स, ये मैंने अभी घर पे बनाए हैं। तो फ्रेंड्स, ब्रेड क्रम्स कैसे बनाए जाते हैं इसका लिंक मैं दे दूँगी, आप देख लेना। और ब्रेड क्रम्स को बना के स्टोर भी कर सकते हैं। तो किस तरह से स्टोर करना है ये भी आप उस वीडियो में देख लेना। तो देखिए मैंने ब्रेड क्रम्स को अच्छे से मिक्स कर दिया है, क्योंकि आलू में जितना भी मॉइस्चर होता है ब्रेड क्रम्स अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा। तो अभी हमें यहाँ पे हमारा जो डो है थोड़ा सा सॉफ्ट लग रहा है, तो अभी हम यहाँ पे वन फोर्थ कप के करीब ब्रेड क्रम्स और ऐड करेंगे और इन्हें हम फिर से मिक्स कर देते हैं। तो देखिए इस तरह से हमारा डो होना चाहिए। ये रेडी हो गया है। अब हम इसको रख देते हैं और अभी देखते हैं आगे का स्टेप क्या है। तो देखिए मैंने हैंड वॉश कर लिए हैं। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे अपने हाथों में और यहाँ पे हम इसका थोड़ा सा पोर्शन लेते हैं और इसको हम इस तरह से राउंड शेप दे देंगे। इस तरह से देखिए टिक्की के आकार का इसको हम बनाएंगे। तो आप यहाँ पे इसे किसी भी आकार का बना सकते हैं, राउंड या फिर स्क्वायर या फिर ओवल, जैसे भी आपको बनाना है वैसे आप इसे बना सकते हैं। तो मैं इसे इस तरह से राउंड शेप में बना रही हूँ, टिक्की के शेप में, और इस तरह से मैं अपने सारे बना लेती हूँ। देखिए, और इस तरह से मैंने ये बना लिए हैं। इतना ये इधर डो बच गया है तो इसे हम बाद में बनाएंगे। तो अभी चलते हैं गैस की तरफ। तो फ्रेंड्स, आप इन्हें दो तरह से फ्राई कर सकते हैं। तो पहला तरीका तो ये है, आप इन्हें डीप फ्राई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे देखिए एक के साथ चार या पाँच ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पे तेल हमारा बहुत ज़्यादा गर्म हो, जब हम ये ऐड करेंगे तो हीट को हम लो टू मीडियम कर देंगे। तो इस तरह से हमें इन्हें फ्राई करना है और हम इन्हें एक मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। एक मिनट के बाद हम इन्हें टच करेंगे। तो देखिए एक मिनट हो चुका है। तो अब हम इन्हें टर्न करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक साइड ये थोड़े से सिक चुके हैं, तभी हम इन्हें पलटेंगे। इसके पहले आपको नहीं पलटना है, वरना ये टूट जाएंगे। तो इन्हें हम इस तरह से पलट देते हैं। तो देखिए ये अच्छे से सिक चुके हैं एक साइड, और इसी तरह से हम इन्हें दोनों साइड सेक लेते हैं। देखिए ये बहुत ही क्रिस्पी हैं, ऊपर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट। तो देखिए इन्हें हम निकाल लेते हैं, यही कलर हमें चाहिए। अब इसी तरह से हम अपना दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। ब्रेड तो हर किसी के घर में होती ही है।
बनाने में आसान और खाने में बहुत ही टेस्टी।
फ्रेंड्स, दूसरा तरीका ये है कि आप इन्हें शैलो फ्राई कर सकते हैं। तो आप कम तेल खाना पसंद करते हैं तो आप इन्हें शैलो फ्राई कीजिए कम तेल में। और देखिए ऊपर से क्रिस्प है, अंदर से सॉफ्ट है और चटपटा तो बहुत ही ज़्यादा है।
तो देखिए इसका क्रंच तो आप देख ही सकते हैं कितना क्रिस्प है। और आप इसे ग्रीन चटनी के साथ खाइए या फिर टमाटो केचप के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, चटपटे तो बहुत ही ज़्यादा हैं। तो अब आपको तोड़ के भी दिखाते हैं। देखिए अंदर से सॉफ्ट है और कितना मज़ेदार लग रहा है। तो आप बारिश के मौसम में इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही कम चीज़ों के साथ, बहुत ही कम टाइम में हमारा बहुत ही यूनिक चटपटा स्नैक्स बनके तैयार है। तो bread की new recipe को आप ट्राई करें।
फ्रेंड्स, अब देखिए इन्हें स्टोर भी कर सकते हैं आप, इस तरह से बनाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं एयरटाइट डिब्बे में। और जब भी आपका खाने का मन है तो आप इन्हें फ्राई कीजिए।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.